नमस्कार प्रिय दर्शकों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Gunjan Astro में। तो दोस्तों, जैसे कि हर व्यक्ति के जीवन में कोई ना कोई उसका प्रेम संबंध होता है या फिर किसी का नहीं भी होता है, तो ऐसे ही आज की इस वीडियो में हम हथेली में बनने वाली कुछ प्रेम संबंधित रेखाओं के बारे में जानेंगे। तो जैसा कि विवाह रेखा, अधिकतर लोगों को तो पता ही होगा कि कनिष्ठ का उंगली के नीचे बनने वाले बुध पर्वत पर बनती है विवाह रेखा। जो बड़ी बड़ी रेखाएं होती हैं वो तो होती है विवाह रेखा, लेकिन जो उसके साथ चलने वाली छोटी छोटी सी रेखाएं होती हैं अन्य, वो होती हैं विवाह मतलब कि प्रेम संबंध वाली रेखाएं, जो किसी भी व्यक्ति के या फिर स्त्री के प्रेम संबंधों को सूचित। पुरुष की हथेली में इस स्थान पर जितनी भी छोटी छोटी प्रेम संबंध की रेखाएं होंगी उतनी ही स्त्रियों से उस व्यक्ति के संबंध होते हैं।
करती है।
ऐसा ही स्त्री के संबंध में भी जान लेना चाहिए। ऐसा विचार करते समय पर्वतों आदि का भी साथ साथ ध्यान रखना चाहिए। यदि किसी व्यक्ति की ऐसी रेखाएं हों और उसका गुरु पर्वत भी अधिक पुष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति अवश्य ही प्रेम संबंध स्थापित करता है तथा ऐसे व्यक्ति का प्रेम भी सही होता है। यदि ऐसी रेखाएं हों और शनि पर्वत ज़्यादा उभरा हुआ बाकी के पर्वतों से, तो ऐसा व्यक्ति अपनी आयु से बड़ी स्त्रियों के साथ प्रेम संबंध बनाता है। यदि ऐसी रेखाएं हों और सूर्य पर्वत सब पर्वतों से सब पर्वतों से अधिक स्पष्ट हो तो ऐसा व्यक्ति सोच विचार करके ही संबंध बनाता है। यदि ऐसी रेखाएं हों और बुध पर्वत स्पष्ट हो तो ऐसे व्यक्ति को अपनी प्रेमिका से लाभ और धन भी प्राप्त होता है। यदि ऐसी रेखाएं हों और आपका चंद्र पर्वत पूर्णतः स्पष्ट है सब पर्वतों से, तो ऐसा व्यक्ति काम वासना हित सुंदर स्त्रियों के पीछे पीछे मारा फिरता है। लेकिन यदि शुक्र पर्वत अति विकसित हो तो ऐसा व्यक्ति कई स्त्रियों के साथ संबंध बनाता है और पूर्ण सफल भी रहता है। साथ ही ऐसी रेखाएं जितनी हृदय रेखा के अधिक नज़दीक होंगी उतना ही ऐसा व्यक्ति कम उम्र में प्रेम संबंध बनाएगा। जैसे कि यह आपका बुध पर्वत है और ये आपकी हृदय रेखा। तो अब इस पूरे पार्ट को आप दो हिस्सों में बांट लीजिए। बीच वाले हिस्से तक को हम 25 की उम्र तक ले लेते हैं। तो यदि आपकी प्रेम संबंध की रेखाएं 25 की उम्र से पहले है तो व्यक्ति कम उम्र में ही प्रेम संबंध बनाता है, यानी कि 25 की उम्र से पहले उसके संबंध स्थापित होते हैं। यदि 25 की उम्र के बाद है तो ऐसे व्यक्ति के लेट प्रेम संबंध स्थापित होते हैं। कहने का तात्पर्य ये है, जितनी यह रेखा हृदय रेखा से दूर होंगी उतना ही व्यक्ति अधिक आयु में ऐसे संबंध स्थापित करता है। ऐसे भी कई लोग होते हैं जिन व्यक्ति की हथेली में ऐसी रेखाएं नहीं होती। तो जिस भी व्यक्ति के हाथ की हथेली में प्रेम संबंध रेखाओं का अभाव हो तो ऐसे व्यक्ति के किसी अन्य स्त्री से या फिर पुरुष से प्रेम संबंध नहीं होते। ऐसे व्यक्ति इस चक्कर में कम ही पड़ते हैं और अपने गृहस्थ जीवन में ही अधिक विचार रखते हैं। साथ ही ऐसे लोगों पर अन्य स्त्री अथवा प्रेम का भूत कम ही असर करता है। यदि प्रेम की रेखाएं गहरी और पुष्ट हो तो ऐसे व्यक्ति के प्रेम संबंध भी गहरे ही होंगे, परंतु यह रेखाएं यदि अस्पष्ट, दुर्बल और छोटी या फिर कमज़ोर सी हों तो ऐसे व्यक्ति के प्रेम संबंध भी थोड़े समय तक ही रहते हैं। यदि किसी व्यक्ति के दो प्रेम सूचक रेखाएं कुछ इस प्रकार से साथ साथ आगे बढ़े तो ऐसे व्यक्ति के जीवन में भी एक साथ दो स्त्रियों से संबंध रहते हैं। और यदि प्रेम अथवा रोमांस रेखा पर द्वीप का निशान हो तो ऐसे व्यक्ति की प्रेम संबंधों के कारण बदनामी भी हो सकती है। यदि रेखाओं पर क्रॉस का निशान हो कुछ इस प्रकार से तो कई बार प्रेम संबंध बीच में ही टूट जाते हैं। और यदि किसी व्यक्ति के हाथ में विवाह रेखा के साथ साथ रोमांस रेखाएं स्पष्ट रूप से समांतर ही चलें तो ऐसा व्यक्ति शादी के बाद भी पूर्व प्रेम संबंध चालू रखता है। मतलब शादी होने के बाद भी ऐसे व्यक्ति के प्रेम संबंध चालू रहते हैं। और यदि ऐसे ही योग किसी स्त्री के भी हथेली में हो तो वह भी शादी के बाद अपने पूर्व प्रेम संबंधों को चालू रखती है। अब यदि प्रेम अथवा रोमांस रेखा आगे चलकर दो भागों में बट जाए तो ऐसे व्यक्ति के प्रेम संबंध भी जल्दी ही समाप्त हो जाते हैं। यदि रोमांस अथवा प्रेम सूचक रेखा सूर्य पर्वत की ओर जा रही हो तो ऐसा व्यक्ति सोच विचार करके प्रेम संबंध ऊंचे घरानों से करेगा। यदि किसी व्यक्ति के हाथ में रोमांस अथवा प्रेम प्यार रेखा से कोई भी सहायक रेखा हथेली में नीचे की ओर चली जाती है तो किसी बदनामी का संकेत देती है। यदि यह रेखा अर्थात रोमांस रेखा दो शाखों में बढ़ जाती है तो भी प्रेम संबंध जल्दी ही समाप्त हो जाते हैं। यदि यदि किसी व्यक्ति की हथेली में प्रेम रेखा से कोई सहायक रेखा ऊपर की ओर अर्थात हथेली में ऊपर की ओर रुख कर जाए तो ऐसे व्यक्ति का प्रेम संबंध पक्का अर्थात बहुत देर तक चलता है। यदि रेखा बीच में ही टूट जाती है तो यह प्रेम संबंध उस आयु में टूटने का संकेत देता है। साथ ही हम आपको बता दें कि विवाह रेखा जो होती है वो प्रेम संबंधों से बड़े वाली रेखाएं होती हैं और विवाह रेखा जितनी स्पष्ट, गहरी, पुष्ट होंगी उतना ही व्यक्ति का विवाह का जीवन काफ़ी अच्छा चलता है। लेकिन यदि यही विवाह रेखा टूटी हुई हो, दो भागों में विभाजित हो जाती हो तो व्यक्ति का दाम्पत्य जीवन दुखी होता है या फिर तलाक बनने के भी योग बनते हैं। तो यह तो थी हथेली में प्रेम संबंध की रेखाओं से संबंधित कुछ विशेष जानकारी। फिर मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय श्री जगन्नाथ।